दिल्ली पुलिस ने महिला प्रदर्शनकारियों के साथ हाथापाई क्यों की? कांग्रेस पार्टी ने आरोप लगाया है कि दिल्ली पुलिस के जवानों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासन में अनियंत्रित महंगाई के खिलाफ शहर में विरोध प्रदर्शन कर रही उसकी महिला कार्यकर्ताओं के साथ हाथापाई की। कांग्रेस ने महिला प्रदर्शनकारियों पर पुलिस की बर्बरता का एक वीडियो भी साझा किया और ट्वीट किया कि महिलाएं विभिन्न वस्तुओं की मूल्य वृद्धि के खिलाफ शांतिपूर्ण तरीके से विरोध कर रही थीं और पुलिस ने उन्हें पीटना शुरू कर दिया। पुलिस ने 4 जुलाई के अपने ट्वीट में कहा कि महिलाएं बिना अनुमति के प्रदर्शन कर रही थीं, लेकिन यह नागरिकों द्वारा सभी प्रकार के शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शनों को रोकने के लिए एक बार-बार का बहाना है, जिन्हें शासकों द्वारा हर दिन सताया और परेशान किया जा रहा है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने 4 जुलाई को ट्वीट किया, गृह मंत्री अमित शाह के नेतृत्व में दिल्ली पुलिस modi सरकार के खिलाफ आवाज उठा रहे प्रदर्शनकारियों को डराने और परेशान करने के लिए पुलिस नियमावली में निर्धारित नियमों, परंपराओं और प्रक्रियाओं को तोड़ने का कोई मौका नहीं चूकती है। उन्होंने कहा कि पूरे देश ने देखा कि कैसे दिल्ली पुलिस ने मई में हमारी महिला चैंपियन पहलवानों को परेशान किया। परेशान पहलवानों ने नई दिल्ली में लगभग एक महीने तक शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन किया, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने 28 मई को उन पर अपना आतंक फैलाया और उन्हें जंतर मंतर विरोध स्थल से दूर फेंक दिया। जयराम रमेश ने कहा, आज दिल्ली पुलिस ने आवश्यक वस्तुओं की कीमतों में असहनीय वृद्धि का विरोध कर रही महिला कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ हाथापाई करने के लिए पुरुष अधिकारियों को भेजकर सभी प्रोटोकॉल तोड़ दिए हैं। वे केवल कानूनन आंदोलन करने के अपने लोकतांत्रिक अधिकार का इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन यह कोई अकेली घटना नहीं है जहां दिल्ली पुलिस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शनकारियों पर क्रूरता की है। हाल ही में कांग्रेस ने ट्विटर पर एक वीडियो साझा किया जिसमें उसके युवा कांग्रेस नेता बीवी श्रीनिवास को दिल्ली पुलिस द्वारा बेरहमी से पीटा और उनके बालों से खींचते हुए दिखाया गया है।
अपने नेता श्रीनिवास पर पुलिस की बर्बरता का वीडियो साझा करते हुए कांग्रेस नेताओं ने प्रदर्शनकारियों पर क्रूर कार्रवाई की निंदा की। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश मदन बी लोकुर की अध्यक्षता वाली एक तथ्यान्वेषी समिति ने अपनी रिपोर्ट में निष्कर्ष निकाला था कि दिल्ली पुलिस ने 2020 में मुसलमानों के खिलाफ नरसंहार करने के लिए आपराधिक तत्वों के साथ मिलीभगत की थी। अक्टूबर 2022 में जारी रिपोर्ट अनिश्चित न्याय उत्तर पूर्वी दिल्ली हिंसा 2020 पर एक नागरिक समिति की रिपोर्ट में कहा गया है कि दिल्ली पुलिस मुसलमानों के खिलाफ हिंसा में सहभागी थी और दंगों में पुलिस ने एक सक्रिय पार्टी के रूप में व्यवहार किया था। रिपोर्ट में कहा गया है कि व्यावसायिकता की कमी के कारण दिल्ली पुलिस ने सीएए नागरिकता संशोधन अधिनियम विरोधी प्रदर्शनकारियों पर हमला करने के लिए पीएम modi की सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी, भाजपा के राजनीतिक आख्यान को आगे बढ़ाया। वास्तव में दिल्ली पुलिस, जो modi शासन के एक भाड़े के निजी मिलिशिया की तरह काम करती है, अकुशल, अप्रशिक्षित और असभ्य कर्मियों से भरी हुई है, जो नागरिकों पर बेरहमी से हमला करते हैं। वे कुत्तों की तुलना में शासन के प्रति अधिक वफादार हैं। जबकि पुलिस की भूमिका कानून का पालन करना और नागरिकों की रक्षा करना है, दिल्ली पुलिस के लोग अपने राजनीतिक आकाओं के निर्देशों के तहत अराजक की तरह व्यवहार करते हैं। एक अन्य मामले में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई एम ने दावा किया था कि सरकार की अग्निपथ भर्ती योजना का विरोध कर रहे पार्टी के छात्र नेताओं को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर उनकी पिटाई की। पिछले साल जून में एक ट्वीट किए गए वीडियो संदेश में शीर्ष सीपीआई एम नेता सीताराम येचुरी ने शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन के खिलाफ दिल्ली पुलिस की बर्बरता की निंदा की थी। दिल्ली पुलिस के अत्याचारों के खिलाफ सीपीआई एम की शिकायत कांग्रेस पार्टी द्वारा इसी तरह के आरोप लगाए जाने के बाद आई थी। कांग्रेस के राज्यसभा सांसदों, संसद सदस्यों के एक समूह ने कांग्रेस सांसदों के साथ दिल्ली पुलिस के क्रूर और अनुचित व्यवहार के बारे में भारत के उपराष्ट्रपति से शिकायत की।
पिछले साल जून के अपने पत्र में सांसदों ने दावा किया कि दिल्ली पुलिस के कर्मी दिल्ली में कांग्रेस कार्यालय में जबरन घुस गए और सांसदों के साथ हाथापाई की और सांसदों, पत्रकारों और कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज किया। हालांकि दिल्ली पुलिस ने कांग्रेस की शिकायत का खंडन किया है। यह तेजी से देखा जा रहा है कि दिल्ली पुलिस, जो शायद देश में सबसे भ्रष्ट और गैरपेशेवर पुलिस बल है, आमतौर पर सरकारी अपराधों में सहभागी है। इसके अलावा दिल्ली पुलिस संदिग्ध जांच रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए कुख्यात है, जो सत्तारूढ़ पार्टी भाजपा के बुरे इरादों के अनुरूप है। उदाहरण के लिए, दिल्ली की एक अदालत ने पाया था कि 2020 के उत्तर पूर्वी दिल्ली दंगों के बड़ी संख्या में मामलों में पुलिस जांच का स्तर बहुत खराब था, जबकि भ्रष्ट दिल्ली पुलिस गृह मंत्रालय के गुप्त निर्देशों के तहत काम करती है। अदालत ने टिप्पणी की कि पुलिस ने आधे अधूरे आरोप पत्र दायर करने के बाद जांच को तार्किक अंत तक ले जाने की जहमत नहीं उठाई। दिल्ली पुलिस की जांच से असहमत होने वाले अदालत के न्यायाधीशों को तबादलों से दंडित किया जाता है, जैसा कि 2021 में हुआ था, जब एक घटिया जांच करने के लिए लापरवाह दिल्ली पुलिस अधिकारियों को फटकार लगाने वाले एक न्यायाधीश का तबादला कर दिया गया था। ये सभी मामले इस तथ्य को प्रकट करते हैं कि दिल्ली में लोग कानूनहीन पुलिस द्वारा नियंत्रित एक अराजक राज्य में रह रहे हैं। आज लगभग 140 करोड़ भारतीय modi शासन में अभूतपूर्व गरीबी, भ्रष्टाचार, मुद्रास्फीति, बेरोजगारी, अराजकता और धार्मिक शत्रुता से पीड़ित हैं। लेकिन पुलिस ने सत्तारूढ़ शासन के साथ मिलकर नागरिकों को विरोध करने के उनके अधिकार से वंचित कर दिया है। इस कहानी की पटकथा और निर्माण राकेश रमन ने किया है, जो एक राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता पत्रकार और मानवतावादी संगठन RMN Foundation के संस्थापक हैं। आजकल वह कई समाचार साइटों पर अपनी वैश्विक समाचार सेवाएं चला रहे हैं, जो राजनीति, व्यवसाय, प्रौद्योगिकी, मनोरंजन और शिक्षा जैसे विषयों को कवर करते हैं।
आप इस वीडियो के तहत दिए गए संबंधित लिंक देख सकते हैं और अधिक जानकारीपूर्ण वीडियो देखने के लिए RMN YouTube channel की सदस्यता ले सकते हैं। आपसे हमारी आरएमएन न्यूज़ सर्विस को दान करने का भी अनुरोध है, जबकि दान लिंक नीचे दिया गया है। धन्यवाद।